Hello students, this is Suryakant and welcome to Rapid Academy. Student, आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे General Science के 20 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो आपके 16-17 एग्जाम में पूछे गए थे नेतरहाट विद्यालय की। तो फटाफट हम लोग 20 क्वेश्चंस को देखते हैं और देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट किए जाते हैं, इसीलिए आपको ये जानना जरूरी है कि पिछले साल कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। ठीक है, यहाँ पे हर्ट्स की, आ, भौतिक राशियों में से किसकी इकाइयाँ हैं, hertz the unit of which of the following physical quantity. तो इसकी जो होती है फ्रीक्वेंसी होती है, मीन्स आवृत्ति होगी इसका आंसर। ठीक है, तो ये इसकी इकाई किसकी है, फ्रीक्वेंसी की, मतलब इसका ऑप्शन बी होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में स्टूडेंट कह रहा है कि गुलाब के नए पौधे लगाने के लिए आप मिट्टी में क्या रोपेंगे, है ना। गुलाब की तना को हम लोग रोपते हैं ना, सिंपल सा, तो यहाँ पे इसकी तना यूज करेंगे, ऑप्शन बी होगा। ठीक है जी। स्टूडेंट थर्ड नंबर पे कह रहा है निम्न में से कौन सा गुण ज़्यादातर अपने माता-पिता से उनके बच्चों में वंशानुगत होते हैं, है ना। आपने हेरिडिटी चैप्टर, ये तो क्लास टेंथ में जा करके है, अब देखो आपके लेवल पे पूछा जा रहा है। इनहेरिट कौन कौन से आपका ट्रेट्स हैं, कौन कौन से मतलब बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो पेरेंट्स से बच्चों की तरफ मतलब ट्रांसफ़र होते हैं। तो यहाँ पे गालों में डिम्पल आप लोग देखे हैं ना कि मतलब बोलते जैसे बच्चा मतलब पैदा होता है फिर उसके माँ बाप मतलब उसके आसपास के लोग बोलने लगते देखो इसकी डिम्पल अपनी मम्मी पे गया, कुछ इसकी मतलब ये पापा पे गया, चेहरा फेस इस पे गया, इस पे गया, बोलते हैं ना। तो यहाँ पे गालों के डिम्पल बनना, आवाज़ की गुणवत्ता, बिना प-, बिना पकड़े कान का हिलना, ये सारे गुण एक तरह से क्या है कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि इनहेरिट होता है जनरेशन टू जनरेशन। तो इसका आंसर ऑप्शन डी होना चाहिए। ठीक है, कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक है बताइए। ग्रेफाइट, जो आपके पेंसिल में लगा होता है, आपके पेंसिल के नीब में जो होता है, अगर दोनों साइड से आप छील देंगे बहुत खतरनाक उसमें मतलब बहुत फास्ट ये बिजली का सुचालक है। अगर आपके पास थोड़ा वायर कम हो रहा है तो दोनों, दोनों साइड से आप पेंसिल को साफ कर दो और उसको जोड़ करके बल्ब को जला सकते हैं। ठीक है, तो पेंसिल में जो ग्रेफाइट लगी होती है वो एक क्या है, अधातु है, वो नॉन मेटल है। ठीक है, और ये उष्मा का सुचालक होता है, विद्युत का सुचालक होता है। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहा है कि परम शून्य ताप का मान होता है, वैल्यू ऑफ एब्सोल्यूट जीरो का क्या मान होता है। एब्सोल्यूट जीरो एक न्यूनतम संभव ताप है स्टूडेंट, तथा इसमें कम से कम कोई ताप संभव नहीं होती है, मतलब बिल्कुल इससे, इससे, इससे कम ताप संभव नहीं होता है। इस ताप पर पदार्थ के अणुओं की गति शून्य हो जाती है। मीन्स कौन सा ताप है, इसकी जो ताप होती है minus two seven three point one five degree Celsius, इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन बी होना चाहिए। ठीक है, इसका ऑप्शन बी हो गया, इसका बी था, आपने लिखने के लिए भूल गए थे, ठीक है। फाइव क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दिए गए निम्नलिखित अयस्कों में से कौन सा धातु एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क है? एल्यूमिनियम का अयस्क कौन कौन सा होता है? बॉक्साइट है ना, कॉइन कॉइंडम, क्लोराइट, तो यहाँ पे बॉक्साइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन बी होगा। अच्छा, लोहा का बताइए फटाफट, लोहा का अयस्क कौन कौन सा है? आपका हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, तांबा का कॉपर ग्लास, कॉपर पायराइट्स, ये सारे हो गए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे है, पादप अपना पोषक तत्व मुख्य रूप से, अब जो इसकी न्यूट्रिशंस है, न्यूट्रिएंट्स, वो कहाँ से लेता है पादप? वो नीचे ज़मीन से लेता है ना, मिट्टी से, तो इसका ऑप्शन डी होगा, ठीक है। आपने फोटोसिंथेटिक प्रोसेस पढ़ा होगा। हाँ, एक बार अगर आपके पास टाइम होगा ना, तो एक बार साइंस के क्वेश्चंस को करने के लिए, ट्वेंटी नंबर के साइंस के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो एक बार अगर आपके पास टाइम होगा तो आ, मैंने प्लेलिस्ट में क्लास सिक्स साइंस को पढ़ाया हुआ है पूरा, मतलब अभी तक फोर्टीन चैप्टर मैंने अपलोड कर दिया है। तो एक बार आप जा करके पूरी प्लेलिस्ट में उसमें से पहले चैप्टर को समझाया है, फिर मैंने क्वेश्चन आंसर करवाया है और उससे एमसीक्यू क्वेश्चन क्विज करवाए हुए हैं। तो वो सारे क्वेश्चंस को एक बार आप ज़रूर देख के जाना अगर आपके पास टाइम मिलेगा तो, क्योंकि वो क्वेश्चंस यहाँ पे देख रहा हूँ मैं बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट किए गए हैं। तो एक बार फाइव क्लास में तो पढ़ रहे हैं, लेकिन सिक्स क्लास के लेवल की प्रिपरेशन करके आप ज़रूर जाइएगा, ठीक है। उसमें सारे वीडियो वन टू वन आपको मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाने के बाद आपको सब कुछ दिख जाएगा। लेकिन वो सारे इंग्लिश मीडियम में है, इंग्लिश में है, इंग्लिश में बस उसमें आपका स्लाइड दिखेगा, लेकिन मैंने समझाया उसको हिंदी में ही, आपको समझ में आ जाएगा थोड़ा सा प्रयास करने के बाद, ठीक है। एट नंबर में कह रहा है कि वाहनों के अग्रदीप में जिस दर्पण का यूज उपयोग होता है, हेडलाइट में व्हीकल्स का, है ना, हेडलाइट कौन सा दर्पण होता है? अवतल दर्पण, कॉनकेव मिरर। अच्छा, कॉनकेव मिरर और कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं हम लोग? सेविंग मिरर, मतलब सेव करने में, हेड मिरर आपका, और बताइए एस्ट्रो एस्ट्रोनॉमिकल जो टेलीस्कोप होता है वहाँ पे भी होता है, हेडलाइट में होता है, सोलर फर्नेसेस में होता है, ये सारी जगह कॉनकेव मिरर का यूज़ करते हैं। जंग के लिए कौन सा उत्तरदायी है? जंग के लिए हवा भी उत्तरदायी है और जल भी ऊपर उत्तरदायी है, लेकिन यहाँ पे दोनों ऑप्शन के साथ में एक ऑप्शन और भी है, नम वायु, मतलब भींगी हुई हवा जिसमें हवा में जल भी है, तो आपका इसका ऑप्शन डी होगा, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर टेन पे है, पानी पीते समय रीता का गला अचानक अवरुद्ध हो गया, हो सकता है कि पानी उसके डैश में चला गया होगा, डैश में जाने के बदले। स्टूडेंट, हमारे जो गले में जो पाइप होती है वो दो पाइप होती है वहाँ पे, एक होती है वायु नलिका, एक होती है भोजन नलिका, है ना। तो आपके जब ये मान के चलो ऐसे करके पाइप होती है, ऐसे ये दोनों एक ही पाइप होती है ऐसे मिला हुआ, लेकिन ये मिला हुआ होता है। जब हम लोग भोजन लेते हैं तो ये क्या होता है, ये ये खुल जाता है ऐसे, ठीक है, और ये खुल गया तो ये भोजन अंदर चला गया फूड पाइप के थ्रू से। लेकिन अगर आप फिर आप ऐसा ऑक्सीजन ले रहे हैं तो फिर ये पाइप ऑटोमेटिक यहाँ बंद हो जाएगा, फिर ये आपका यहाँ से आपका ऑक्सीजन चला जाएगा। दोनों पाइप एक ही जगह से होते हैं, लेकिन यहाँ पे आगे दोनों जुड़ जाते हैं। तो यहाँ पानी पीने में उसका जो गया वो वायु नलिका में चला गया, तब तो छींक आई है ना, तो वायु नलिका में चला गया मतलब अवरुद्ध हो गया। तो इसको वायु नलिका में जाने के बदले, मतलब भोजन नलिका में जाने के बदलाय किसमें चला गया, वायु नलिका में। तो इसका ऑप्शन फिर से पढ़ो, पानी पीते समय रीता का गला अचानक अवरुद्ध हो गया, हो सकता है पानी उसके वायु नलिका में चला गया होगा भोजन नलिका में जाने से, जाने के बदले। ठीक है जी, विंड पाइप और फूड पाइप बोलते हैं इसको इंग्लिश में। चलो क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं अलेवन का, एमसीबी का फुल फॉर्म बताओ। ये भी क्लास सिक्स में है, मैंने बताया हुआ है। क्लास सिक्स में नहीं है ये, क्लास एट में है ये एमसीबी, आपका फिजिक्स चैप्टर में, एनसीईआरटी की बात कर रहा हूँ मैं। एमसीबी की फुल फॉर्म आपका क्या होगा, मिनिएचर, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ठीक है, हमारे मेरुदंड में कितनी हड्डियां होती है स्टूडेंट? अगर हम मेरुदंड की हड्डियां की बात करें तो यहाँ पे तैंतीस हड्डियां होती है। बच्चे जब जन्म लेते हैं और बच्चे जब जन्म लेने के बाद जब वो बड़े हो जाते हैं तो उसकी कुछ हड्डियां डिस्ट्रॉय हो जाती है और उसके मात्र बचते हैं चौबीस हड्डियाँ। तो इसका आंसर क्या होगा, हमारे मेरे कितनी हड्डियाँ हैं तो चौबीस लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि बच्चे में तैंतीस हड्डियाँ होती है, लेकिन बाद में इसका विकास होती है तब ये जा करके चौबीस हड्डियाँ बचती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में है, भोजन का कौन सा घटक ऊर्जा ईंधन कहलाता है? ये क्या होगा, ये ऊर्जा ईंधन, ये भी मैंने करवाया हुआ पहला ही चैप्टर में, food where does it come from. ठीक है, क्लास सिक्स वाला में आप जरूर जाके देखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं यहाँ पे। ऊर्जा का ईंधन कार्बोहाइड्रेट को बोलते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स। उस तत्व का लातिन नाम लिखिए, लैटिन नाम लिखना है जो थर्मामीटर में उपयोग किया जाता है। थर्मामीटर में मरकरी किया जाता है, इसका सिंबल क्या है, एच जी, मरकरी है ना, ये मरकरी होता है। इसका लैटिन नेम की बात करें तो इसका क्या है, Hydrargyrum, H Y D R A R G Y R U M, hydrargyrum, क्या है, हाइड्राजायरियम, ये लैटिन वर्ड है। ग्रीक वर्ड में इसको बोलते हैं हाइड्राजायरियस। ठीक है, ओके। ये एक मेटल होता है स्टूडेंट जो रूम टेम्परेचर में आप लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। एक ये एक्सेप्शन है, क्लास टेंथ में जाके इस चीज़ को आप पढ़ेंगे।
कितने कितने सेंटीमीटर एक इंच के बराबर होते हैं? एक इंच इक्वल टू होता है two point five four centimetre. Unit से क्वेश्चन हमेशा आता है। अब आपसे पूछ लिया कि कितने इंच, एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं, आपसे पूछ लेगा कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, है ना, या फिर एक सेंटीमीटर में कितने मीटर होते हैं, ये भी आपसे पूछ लेगा। या फिर आपसे क्या पूछ लेगा, एक केजी में कितने ग्राम होते हैं, और फिर आपसे क्या पूछ लेगा, एक एक लीटर में कितने एमएल होते हैं, है ना। ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। या फिर आपको मिनट पूछ लेगा, एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, या फिर एक घंटे में कितने सेकंड होंगे, ये सारे यूनिट आपसे पूछा जा सकता है। ये सारी चीज़ आप देख के जाइएगा, ठीक है। यूनिट चेंज करने वाला आपका एक क्विंटल में कितने किलोग्राम होते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछे पूछा भी गया था, ठीक है। गोबर गैस की प्रमुख संगठक गैस का नाम लिखिए। गोबर गैस में स्टूडेंट जो यूज होता है क्या होता है बताइए? बायोगैस यूज होता है इसमें। इसमें जो बायोगैस है, मतलब बायोगैस पूछा ना, गोबर गैस, तो इसमें इसमें यूज होता है फिफ्टी टू सेवेंटी परसेंट कौन सा, मीथेन, जिसको सी एच फोर बोलते हैं। Twenty five to forty five percent इसमें यूज होता है carbon dioxide C O two. Other gas जैसे आपका हाइड्रोजन हो गया, हाइड्रोजन सल्फाइड हो गया, है ना, वाटर हो गया, नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया और अमोनिया हो गया, ये सारी गैसेस भी इसमें होती है, लेकिन मेनली ये दोनों गैस ज़्यादा होती है, ठीक है जी। यहाँ पे इसको आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें तो मैडम क्यूरी ने किस तत्व किस तत्व की खोज की थी? Madam who which element was discovered by madam Curie? पता है स्टूडेंट मैडम क्यूरी कौन थी? मैडम क्यूरी का जो जन्म हुआ था वो कहाँ पे हुआ था बता सकते हैं मुझे, और वो कब मरी थी? ये 1906 में मरी थी स्ट्रीट एक्सीडेंट में, और 1911 में इसको नोबेल प्राइज मिला मिलता मिला था इनको केमिस्ट्री में। इसने दो तत्वों की खोज की थी, दो एलिमेंट की खोज की थी, है ना, जो कि क्या था, है ना, निक्रोम। क्या था? निक्रोम, आ, नहीं नहीं निक्रोम नहीं, सॉरी, कौन सा था? रेडियम, रेडियम एंड पोलोनियम। इसने दो एलिमेंट की खोज की थी, रेडियम एंड पोलोनियम, ठीक है। 1911 में इसको नोबेल प्राइज मिला था केमिस्ट्री में, ये चीज़ ध्यान रखना। अब नेक्स्ट है कि विद्युत उपकरणीय उपकरणों का तापन अवयवों को किस पदार्थ का बना होता है? Heating elements of electrical appliances is made of which material? तो ये क्या होगा? निक्रोम का बना होता है, नाइक्रोम बोलते हैं इसको, ठीक है। ये मतलब एलॉय होते हैं किसका? निकेल का एंड क्रोमियम का, निकेल 80 परसेंट होता है इसमें और 20 परसेंट होता है क्रोमियम, ठीक है। ये आपका, इसको हम ऐसे भी बोलते हैं, इसको ऐसे पढ़ सकते हैं, ये कॉल्ड, इसको निक्रोम 80-20 भी बोलते हैं, निक्रोम 80-20 के नाम से भी ये जाना जाता है, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 19 में कह रहा है जल के अस्थायी कठोरता के लिए उत्तरदायी यौगिक का नाम बताइए, है ना। यह अस्थायी, यहाँ पे नाम देखिएगा, अगर अस्थायी बोले तो इसका आंसर चेंज हो जाएगा, है ना। क्या बोला, टेम्प्रोरी हार्डनेस ऑफ वाटर। आपको पता है हार्डनेस क्या होता है, जैसे आप साबुन से कपड़े साफ कर रहे हैं, आप कितना भी उसमें साबुन रगड़ रहे हैं लेकिन झाग दे ही नहीं रहा है, मतलब वो वाटर क्या है, कठोर हो गया है, है ना, वो हार्डनेस है वाटर में। तो इसमें अस्थाई जो होती है, अस्थाई टेम्प्रोरी की बात करें तो इसमें होता है बाइकार्बोन, बाइकार्बोनेट मिनरल्स होता है, बाइकार्बोनेट्स मिनरल्स, ठीक है। इसमें क्या क्या बाइकार्बोनेट होता है, कैल्शियम के बाइकार्बोनेट, कैल्शियम बाइकार्बोनेट एंड आपका मैग्नीशियम का भी बाइकार्बोनेट, मैग्नीशियम, ठीक है। हम लोग डिस्कस कर लिए किस खनिज की कमी। अच्छा यहाँ पे, अच्छा एक, एक रुको एक मिनट, अगर ये मतलब परमानेंट बोलता तो क्या होता, अगर आप यहाँ पे क्या बोला टेम्प्रोरी, लेकिन अगर बोलता परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर तो यहाँ पे आपका चेंज हो जाता है, और परमानेंट जो होता है वो sulphate and chlorides of calcium and magnesium के कारण होता है, है ना। इसको हम लोग बॉइलिंग करके इसकी हार्डनेस को नहीं हटा सकते हैं, ठीक है जी। किस खनिज की कमी से एनीमिया होता है बताइए फटाफट। आयरन की कमी से एनीमिया होता है स्टूडेंट, है ना, या फिर इसमें फ्लोट या फिर बी ट्वेल्व की कमी से भी एनीमिया हो जाता है। तो ट्वेंटी क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं, है ना। आपकी तैयारी कैसी चल रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अब आज का वीडियो कैसा रहा आप ये भी बताइएगा, ठीक है जी। कल हम लोग स्टूडेंट हम लोग करेंगे दूसरा इसका खंड टू देखेंगे, सॉरी खंड थ्री देखेंगे, और इसमें भी आप आपका आ, इसमें टेन क्वेश्चन है, ठीक है। फिर हम लोग इसको डिस्कस करेंगे कल, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं आपसे, bye bye and take care. किसी भी टॉपिक में अगर आपको दिक्कत है, प्रॉब्लम है, तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, है ना। और किसी टॉपिक का अगर हमसे आप वीडियो चाहते हैं तो उस टॉपिक का नाम लिख करके कमेंट जरूर कीजिएगा, सर एक टॉपिक का वीडियो चाहिए, इसमें मुझे समझने में दिक्कत हो रही है, ठीक है। बाकी मैंने जो जो टॉपिक आपको बोला है उसको अच्छे से करके जाइएगा ताकि आपका एग्जाम क्वालिफाई हो सके। चलो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, कल मिलते हैं सुबह नौ बजे, ठीक है। चलो टेक केयर।